हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Banaras Hindu University के एडमिशन फॉर्म्स के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप Banaras Hindu University में एडमिशन लेना चाहते हैं, बीएचयू में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें एडमिशन है CUET के थ्रू। CUET के फॉर्म्स रिलीज़ हो गए हैं। फॉर्म कैसे फिल करना है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दो इंपॉर्टेंट स्टेप्स जो कि आपको ध्यान रखने हैं। सबसे पहला स्टेप है CUET का फॉर्म फिल करना। CUET के फॉर्म में आपको इस यूनिवर्सिटीज़ को सिलेक्ट करना ज़रूरी है और उस कोर्स को भी सिलेक्ट करना है जिसमें आपको एडमिशन लेना है। जैसे बीए ऑनर्स में आपको एडमिशन लेना है तो आपको बीए ऑनर्स को भी सिलेक्ट करना पड़ेगा। और दूसरा, यूनिवर्सिटीज़ का आपको सेपरेट काउंसलिंग फॉर्म भी फिल करना है, जो कि फॉर्म्स बाद में रिलीज़ किए जाएंगे एंट्रेंस टेस्ट के बाद या फिर एंट्रेंस टेस्ट के रिजल्ट से पहले भी आपको फॉर्म्स को रिलीज़ किया जा सकता है। नॉर्मली फॉर्म सब पहले रिलीज़ होना शुरू हो गए हैं। और यहाँ पर हर कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है, जिस कोर्स में आपको एडमिशन लेना है। जैसे B L L B honours में आपको एडमिशन लेना है तो सेक्शन वन ए से आपको लैंग्वेज चूज़ करनी है, हिंदी या फिर इंग्लिश, और सेक्शन टू से लीगल स्टडीज़ और सेक्शन थर्ड से जनरल टेस्ट। अगर आप पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करेंगे तभी आप एलिजिबल होंगे एडमिशन्स के लिए, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे बीएससी ऑनर्स में आपको एडमिशन लेना है तो पीसीएम आपको चूज़ करना ही पड़ेगा। इस तरीके से यहाँ पे हर कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है। अगर आपको किसी कोर्स के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में डाउट है, कुछ समझने में दिक्कत आ रही है, तो आप कमेंट करके जो है पूछ सकते हैं। उस टॉपिक्स पे वीडियो जल्द से जल्द जो है बन जाएगी अगर आपको कोई डाउट किसी भी कोर्स में आ रहा है तो। ठीक है, तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें दी हुई है, हर कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप CUET की साइट से जो है चेक कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.